यूटूब के चैनल के हम से विरते वोगा स्वाइब करते हैं जो भी हमारे चैनल के माध्यम से जुड़े हैं से इच्छा रहे हैं सम्दित किसी भी ख़बर को पाने करें दोस्तों एक बाद जरू चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बैर आइकान एक्टिप कर लेजे ताकि प कि कप तक जो है सिच्छणी निउती की प्रेक्रिया संपन होगी वहीं कांसलन को ले कर देखिन उनय कहा है कि जल्दी आएगी कांसलन की डेट जीporter इब बूरा चलता है वह प्रात्मिक इम और प्रात्त चलता है इसी को लेकर उनने ट्वीट किया है और ट्वीट के माध्यम से जानकारी दी है दोस्तों कि जल से जल जो है वो कांसलिंग की डिट जो है वो आने जा रही है तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पे कि वही आपके कांसिलिंग की तारिक जो जल से जल आने वाली है तो देख सकते हैं प्रात्मि सिच्छन देखने जो यह ट्वीट किया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ यू तो बिहार पे देशकते हैं आगे देखते हैं उस तो फोल्डर अप्लोड नहीं किया तो जाएगी नोकरी अब तक मिली रासी भी वर्सुली जाएगी 88,000 सिच्चकों को एक माह में ब्योरा अप्लोड करना होगा देशकते हैं उस तो कहा गया है कि एक माह का समय दिया गया और कहा गया है कि एक समा के भी तरिये है जो ब्योरा अप्लोड करना होगा और देशकते हैं क्या कुछ लिखा हुआ है वो भी आप पढ़ लीजे इसमें राजिके सरकारी भी देलो में पंजायती राज तथा नगर निकाये नियोजन इकायों दोरा बहाल ऐसे सिचक जिनके प्रमान पत्रों की निगरानी जांच नहीं हुई है उनके लिए राज सरकार ने अंतीम महुल के रूप में एक माह का समय दिया है ऐसे सिचकों की संख्या 88,000 है इनने इसी माह 21 जून से बीज जुलाई तक प्रमान पत्रों सिच्चाई भाग दोरा एक एनना इसी की मदद से बनाए गए बेप्रोडल पे डालना होगा 88,000 सिचकों को एक माह में विवरा अप्लोड करना होगा यानि कि एक माह का समय दिया गया है 88,000 सिचकों के लिए कि एक माह की बित अप्लोड करना होगा सर्टिफिकेट जैंदोस्तों एक लाग तीन जार पंद्रा हजार सिचकों के फोल्डर विवाग को मिल चुके हैं तीन लाग दसदा सिचकों के फोल्डर की चल रही है जाँच आप दे सकते हैं दोस्तों इन प्रमानपत्रों को देने की है अनिवारिता निगरानी जांच में छूटे सिचकों को फोल्डर जमा करने का एक माह का मोहल दिया गया वसूल या दिनियम के तहत वसूली की जाएगी अब तक प्रावत वेतन रासी दे सकते हैं दोस्तों इन प्रमानपत्रों को की भोगी अनिवारता बे पोटल पर उपलब्द प्रपत्र संबन्दी सिचकों को मूल प्रमानपत्रों यसा मैट्रिक का अंकपत्र प्रमानपत्र इंटर का अंकपत्र प्रमानपत्र रिश्नातक तथा का अंकपत्र प्रमानपत्र सिचक प्र कि अब तक जिन सिचकों के प्रांट पत्रों से संबंदित फोल्डर निग्रानी अनुवेशन ब्योरा को डीप्यू दर उपलब्द नहीं कराए गये हैं उनके फोल्डर को उपलब्द कराने के लिए अंतिम बिकल्प के तोर पर विभाग दवरा एक बे पोटल तयार किया गय प्राइगी तमाम बात जो है देखी यहां पर लिखी है प्रात में सिच्च ने सक सिच्चा विभाग के वेब साइट दे सकते हैं यह लिखा हुआ है लिंक के मादे जिलावार अपलोड किया जाएं इस इच्चकों के नाम की सूची और यह तमाम बात जो है वो देखी जीए बात भी कही जा रही है के समाने कोट के बैस बैली स अंग पर होंगा उगी उत्विद/. यह दोस्तों बैली संपर उत्तिंत करने की बात कही गई we're गmania की विए वे इंटर सबस्राइबyang लाते आं ठीक है, अच्छी खबर है, जिसकतने निग्रानी जांच में चूटे 93,000 सिचकों की नोकरी पर संकट, 17 जुलाई तक पोटल पर सर्टिफिकेट अप्लोड नहीं किया जाएगा तो जाएगी नोकरी, तमाम बातें जिसकतने सिचेवाग ने भेजा है कि निग्रानी जांच में चूटे 93,000 सिचकों की नोकरी पर संकट जो है, वो कहीने कहीं मनरा रहा है, निग्रानी जांच में चूटे 93,000 सिचकों की नोकरी पर तलवा लटकी है, 17 जुलाई तक जिला के NIC पोटल पर जो सिचक सभी जरूरी का सर्टिफिकेट अप्लोड नहीं करेंगे, उनकी बाहली फर्जी मानते हुए हटा दिया जाएगा, निग्रानी जांच में सर्टिफिकेट फर्जी मिलने पर नोकरी से हटाने के साथ ही, वेतन की रिकारी भी होगी, बुद्वार को इस सम्बंद में सिच्चाई बाग ने सभी डियो को और डिपयो स्टापना को पतर भेज दिया है इससे पहले सभी जीरों के पोटलों पर ऐसे लगबग 93,000 निग्री सिच्चकों के नाम स्कूल अपलोड किया चुके हैं, अब इन सिच्चकों से उनका सर्टिफिकेट अपलोड करना है, 26-25 तक बिभी निग्री निकाईयों से बहाल सिच्चकों के में एक दस्मनों 0-3 ला पिछले काफी दिनों से जांच में छूटे सिच्चकों के नाम NIC की बे पोटल पर अपलोड करने की बात कही जा रही है, तो दे सकते हैं दोस्तों कहा जा रहा है कि वही 17 जुराईता कोटल पर सिच्टिफिकेट अपलोड नहीं किया तो जाएगी नोकरी, आप दे सकते हैं दोस्तों हाई स्कूल और इंटर में लेखें दिव्यांग अभियरतियों की संक्या एक भी नहीं है, एक दिव्यांग ने केवल लेखें यहां पर आवेदन किया है, तो अब दे सकते हैं कि वही दिव्यांग अभियरतियों की संक्या मादिमिक विद्याले में बहुत जादा हो पाएगी क्योंकि STD की बाहल इन ना हो पाना एक बड़ा संकट है भेरतियों के लिए आगे देखे क्या कusta लिखाय स很好 है तो यह व्यूर एक इसमें देख लेते हैं और यह देखे ब्योडा दिया है कि किने अवDR जमा हुए हैं इसका भी ब्योडा यहां पर दिया गया है कि वही कहा पे कितनेश आवईदन आये हुए हैं ठीक है और ये का गया है कि प्रखंड पंचायतों में भी नहीं पहुंच रहे हैं दिव्यांग तो दिव्यांग जो है वो प्रखंड पंचायतों में भी नहीं पहुंच रहे हैं इसलिए नहीं आ रहे हैं आवेदन तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों आवेदन जो है वो नहीं आपा रहे हैं और जैसा कि हम लोग इंतिजार कर रहे थे कि वहाई जल्द जल्द इन लोगों का आवेदन आ जाए ताकि निफ्टी की पेक्रिया और कांसलिंग की तारिक आगे आए हाय स्कूलों में 33 स्कूल की जल्द होगी क्योंकि 22 Jun को कहा गया है कि इसका रिज़र्ट जयारी हो रहा है तो अपर मुझरी संजे कुमार ने बताया कि कि रिज़र्ट जारी केने के लिए विद्विहार विद्व हर पसे समयद्오 साथ इस मामले पर वामर्फ और किया जा नवाफ तो चेंड कर दो चेंड झाल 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 झाल